हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर आई है, आज ही आई है और बहुत ही खास अपडेट है आप सभी लोगों के लिए। और इस बारे में मैं बार बार आप सभी लोगों को मैं पहले से ही जो है जागरूक भी कर रहा था। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करेंगे, देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आखिर नोटिस क्या है उसके बाद में हम लोग बात करेंगे। लेकिन अगर आप लोग भी चाहते हो कि यूपी स्कॉलर से रिलेटेड आपको पल पल की अपडेट मिले तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इससे ज्यादा मैं नहीं कहूंगा, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अगर हम बात करें आज की ये नोटिस है, आप देख सकते हो दो नवंबर यानी आज की जो है यहाँ पर डेट पड़ी हुई है, आप देख सकते हो। और ये कार्यालय जिलाधिकारी गोंडा से जो है ये न्यूज निकल कर आई है। और इसमें क्या चीजें हैं देखिए पहले ध्यान से। और इसके बारे में मैं अगर मैं आप लोग मुझे रेगुलर सुनते हो या मेरी वीडियो को रेगुलर आप देखते हो तो मैंने इसके बारे में कई बार आप सभी लोगों को बताया है, क्योंकि पिछली बार भी बहुत सारी दिक्कतें हुई थी। बहुत सारे लोगों के जो है स्कॉलरशिप जो है सब कुछ सही होने के बावजूद उनके बैंक अकाउंट में क्रेडिट नहीं हुए या बैंक अकाउंट में वो पहुंचे ही नहीं। क्या क्या रीजन था, क्या गलतियां थी, उस बारे में यहाँ पर सारी चीजें लिखी गई हैं और उनको बहुत ध्यान से देखिए। अगर आपकी कुछ कमी अभी भी है बैंक में तो आप तुरंत जाकर उस चीज को जो है दूर कर लीजिए। अभी समय है, अभी कोई दिक्कत नहीं, जल्दबाजी भी नहीं है। ऐसे ही जैसे बैंक ओपन होगा तीन चार दिन में, क्योंकि दीपावली की छुट्टी है, ये काम आप लोगों को कर लेना है। देखते हैं विषय इसमें दिया गया है वित्तीय वर्ष शैक्षिक सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस में छात्रवृत्ति शुल्क प्रतिपूर्ति योजना अंतर्गत छात्र छात्राओं के बैंक खाते में धनराशि अंतरित होने में आ रही समस्या के निराकरण के संबंध में। ठीक है, जैसा कि आपको पता है कि इस टाइम पर जो है तीसरा चरण चल रहा है, यानी कि तीसरा चरण का क्या बोलें कि हाँ तीसरा ही चरण आप मान लीजिए कि थर्ड स्टेज की काउंसलिंग का जो है रजिस्ट्रेशन हो रहा है। फर्स्ट स्टेज की जिनकी हुई थी उन लोगों की स्कॉलरशिप आ रही है। सेकंड स्टेज अभी हाल ही में खत्म हुआ और थर्ड स्टेज का फॉर्म अब भरा जा रहा है जो कि तीस नवंबर तक भरा जाएगा। अगर हम बात करें यहां पर निदेशालय पिछड़ा वर्ग कल्याण उत्तर प्रदेश लखनऊ के पत्र संख्या इतना दिनांक 28 अक्टूबर 2021 का संदर्भ ग्रहण का कष्ट करें, जिसके द्वारा अवगत कराया जाता है कि छात्र छात्राओं के बैंक खाते जनधन योजना के अंतर्गत खोले गए हैं व अन्य बैंक खातों में यदि क्रेडिट लिमिट लगी हो, यथासंभव क्रेडिट लिमिट को हटाने अथवा क्रेडिट लिमिट की उच्चतम सीमा बढ़ाने तथा जिन छात्रों के बैंक खाते किसी कारण से अभी तक नहीं खुल पाए या कोई समस्या आ रही है तो उसका निराकरण संबंधित बैंकों से तत्काल कराया जाए। उक्त के संबंध में अवगत कराना है कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में पूर्व दसम एवं दसमोत्तर, यानी कि अगर आपका कोई भी क्लास है, क्लास एट से लेकर के आपका कोई भी डिग्री डिप्लोमा कुछ भी है, अगर वहां तक आप सभी लोगों ने जो है यहां पर आपने अभी तक जो है अपना जो चीजें यहां पर बताई जा रही पहले आप इसको सुनिए। इन्होंने ये कहा है कि आप लोगों का प्रधानमंत्री जो जनधन योजना का खाता होता है वो खाता आपका नहीं होना चाहिए। यहां पर बताया गया है कि अंतर्गत अगर खेले गए हैं, खोले गए हैं वह अन्य बैंक खातों में, यानी अगर जनधन योजना के अलावा भी अगर आपका कोई भी सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है और उसमें आपकी लिमिट लगी हुई है, यानी कि क्रेडिट लिमिट लगी हुई है कि हाँ इससे ज्यादा पैसे नहीं आ सकते हैं, किसी में लिमिट लगी होती है, तो आप सभी को बैंक जाना है, उस बैंक में यह बताना है कि देख लीजिए क्या मेरे में कोई लिमिट तो नहीं लगी है, अनलिमिटेड चीजें हैं कि नहीं है। तो अगर वहां पर लिमिट लगी होगी तो आपकी स्कॉलरशिप आपके अकाउंट में नहीं आएगी, ये चीज आपको याद रखना है। तो जैसे ही यहां पर दीपावली की हॉलीडे जैसी खत्म होगी, आप सभी को बैंक में जाना और उनसे ये पूछना है। थोड़ा आधे घंटे एक घंटा मेहनत कर लीजिए, आधे घंटे छोड़िए, अगर एक दिन का मेहनत आपका बैंक में चला जाता है तो कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि आप सभी की ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे स्कॉलरशिप आनी होती है, तो थोड़ी सी लापरवाही आपको महंगी पड़ सकती है और फिर बाद में आप लोग सही कराते फिरोगे, फिर कोई फायदा नहीं होगा। इसीलिए आप लोग मेरे व्यूअर्स हो, toppers hint के व्यूअर्स हो, तो आप सभी के लिए मैं जितना भी मेहनत हो सकता है वो करता हूँ और आप सभी को मैं जागरूक करने की कोशिश करता हूँ। फिर बाद में ये मत कहना कि सर मेरे बगल वाले की आ गई और मेरी क्यों नहीं आई। इसीलिए मैं पहले बता दे रहा हूँ कि अगर आपके बैंक अकाउंट में कोई भी लिमिट लगी हुई है तो उस लिमिट को हटा दीजिए। इसके आगे भी यहाँ पर लिखा है अगर आपके बैंक खाते नहीं खुले तो वो तो भाई ऑब्वियस सी बात है वो खुलवानी ही है। और यहाँ पर एक चीज और भी बहुत बड़ी बात लिखी जो मैं हर एक वीडियो में बताता हूं, आधार लिंक बैंक खातों में आधार बेस्ड पीएफएमएस पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन छात्रवृत्ति शुल्क प्रतिपूर्ति की धनराशि की कार्रवाई की जा रही है। पीएफएमएस पोर्टल से प्राप्त के अनुसार वर्ष 2020-21 में कतिपय छात्रों के विभिन्न कारणों से ट्रांजैक्शन फेल्ड हुए थे। यहां पर वो भी बताया गया जो मैंने अभी अभी आपको बताया कि 2020-21 में बहुत से बच्चे मुझे कंप्लेन कर रहे थे कि सर जो है हमारी स्कॉलरशिप नहीं आई, बगल की आ गई। तो उसका सबसे बड़ा रीजन था क्योंकि उन लोगों के आधार कार्ड नहीं लगे हुए थे उनके बैंक अकाउंट में। तो सभी लोगों को अपना जो है आधार कार्ड जो है लिंक करवा लेना है। अगर आपको नहीं पता है कि आधार कार्ड लिंक है तो एक बार जाके पता कर लो, कोई बहुत बड़ी नहीं भाई, बैंक किसी का लंदन में तो होगा नहीं भाई, आप ही के आसपास बैंक होगा, तो आप जाके उसको पता कर सकते हो। या बाकी लोग जो लोग बहुत बाहर हैं, जैसे मान लीजिए कोई लोग अपने डिस्ट्रिक्ट से बाहर कहीं पढ़ाई करते हैं और उनका बैंक अकाउंट उनके डिस्ट्रिक्ट में, तो जाहिर सी बात है ऑब्वियसली कि दीपावली है, आप सभी लोग छुट्टी पर घर आए होंगे, कहीं भी पढ़ाई कर रहे होंगे, तो आप लोग वहां पर जाकर अपने बैंक को सही कर लीजिए। ठीक है, ये काम आप सभी को करना है। उसके बाद यहां पर दिखाई दिखाई दे रहा है यहां पर कि हाँ बस वही सारी चीजें दी गई हैं। और ट्रांजैक्शन फेल होने के प्रमुख कारण यहां पर दिए गए हैं, ब्लॉक डार्क फ्रोजन, या फिर आपका जो बैंक अकाउंट है अगर वो फ्रीज हो चुका है या ब्लॉक कर दिया गया है किसी कारण से तो नहीं आएगा, तो ट्रांजैक्शन फेल हो जा रहा है। आधार नंबर अगर नहीं है तो नहीं हो जा रहा है। अगर आपका अकाउंट बंद हो गया तो आपका जो पैसा नहीं आएगा या फेल्ड हो गया बहुत से लोगों का, और अगर आपका ऐसा तो आपका आगे भी फेल हो सकता है, इसलिए यहाँ पर सारी चीजें दी गई हैं। और अगर आपका अकाउंट डिस्क्रिप्शन टैली नहीं कर रहा है, अकाउंट होल्डर आपका एक्सपायर है, अकाउंट इनऑपरेटिव है, account reach maximum credit limit है तो account related maximum debit card जो भी लिमिट है अगर वो है तो, और अकाउंट अंडर लिटिगेशन, और भी ये सारी चीजें यहाँ पर लिखा है। अकाउंट नंबर नेम इनवैलिड, यानी कि अगर आपका स्कॉलरशिप का नाम कुछ और है, अकाउंट का नाम कुछ और है तो भी आपका दिक्कत हो सकता है। आधार कार्ड आपका इनएक्टिव है तो, डॉर्मेंट अमाउंट है तो, यहाँ पर सारी चीजें आपको यहाँ पर सारी चीजें दे दी गई, पूरी लिस्ट जो है यहाँ पर दे दी गई है। और ये जो है हर एक डिस्ट्रिक्ट के बारे में, ऐसा नहीं कि ये सिर्फ और सिर्फ गोंडा डिस्ट्रिक्ट के बारे में, ये आपके डिस्ट्रिक्ट में भी ये नोटिस गई होगी। अगर नहीं गई है या आपके यहाँ पर जिलाधिकारी या डीएम महोदय ने नहीं दिया होगा तो कोई बात नहीं, हो सकता है आप तक वो ना पहुंचे और आपके कॉलेजों में दे दिया गया हो, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप ये सारी चीजें सही करा लीजिए, आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट में हो तो। भाई मेरा फर्ज है, क्योंकि आप मेरे व्यूअर्स हो, तो मैं आपके लिए जो भी होगा एकदम से सही और ऑथेंटिक अपडेट मैं आपके लिए लाने की जो है मैं कोशिश करूंगा। और इसीलिए आप लोगों ने मुझ पर विश्वास जताया है इस चैनल पर और इसीलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी किए हैं। तो भाई मेरा जितना भी फर्ज बनता है आपके लिए मैं करूंगा, दिन रात एक करूंगा, ताकि आप सभी लोग कोई निराश ना होइए। क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिन जिनकी पूरी पढ़ाई जो है स्कॉलरशिप पर ही डिपेंड होती है। तो मैं चाहूंगा कि सभी लोगों की स्कॉलरशिप आ जाए, मेरे तरफ से कोई जो है चूक ना हो जाए, ना आपके तरफ से मैं चूक होने दूंगा। बाकी आना ना आना सब भगवान के ऊपर डिपेंड करता है, लक के ऊपर डिपेंड करता है और बजट पर डिपेंड करता है। बजट होगा स्कॉलरशिप मिल जाएगी आपको। यहाँ पर आपको नीचे देख रहे होंगे, यहाँ पर मार्कंडे शाही जो गोंडा के जो है डिस्ट्रिक्ट वो है डीएम है, तो उनके बारे में यहाँ पर साइन वगैरह उनकी बनी है, सारी चीज़ें यहाँ पर लिख दिया गया है। और भी जो चीज़ें अगर आपको समझ में नहीं आया तो वीडियो को आप फिर से एक बार बैक कर लीजिएगा, एक बार फिर से देख लीजिएगा। बैंक अकाउंट में जाना है, आपको क्रेडिट हटवानी है, प्रधानमंत्री जनधन योजना है तो उसकी खाता को उसको चेंज करवाना है, यानी दूसरा आप खुलवा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर आपको इसके अलावा भी आपको कोई डाउट है तो आप लोग इंस्टाग्राम पर आ जाइए, इंस्टाग्राम पर मुझसे आकर पूछ लीजिए कोई भी चीज़ है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इंस्टाग्राम की दे दी है। टेलीग्राम पर नहीं फॉलो किया तो टेलीग्राम पर मुझे फॉलो कर लीजिए। बाकी चैनल तो सब्सक्राइब करना ही करना है, अगर आपको पल पल की अपडेट चाहिए तो आप चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो है उसको भी जरूर दबा दें। तो आज जो है इतनी ही अपडेट थी और उम्मीद करता हूं कि आपको जो ये अपडेट है वो बहुत ही बेहतरीन ढंग से लगी होगी। तो अगर आपको यार अपडेट अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आपके कॉलेज का कोई ग्रुप है तो मैं चाहूंगा कि आप सभी लोग वहां पर भी इसको शेयर कर दीजिए ताकि सभी बच्चों का कल्याण हो जाए। क्योंकि और आप सभी को पता है कि जब सभी लोग खुशी रहेंगे तो यार हम लोग भी खुशी रहेंगे, तो इसीलिए सभी को अपडेट दीजिए, क्योंकि आज की डेट में आप सभी को पता है यार कहीं पर सही अपडेट नहीं मिल पाती है। तो सही अपडेट के लिए ही ये आपका चैनल बना है, इसीलिए मैंने यहाँ पर मेहनत करना शुरू किया हूँ यूट्यूब पर कि जितनी भी अपडेट हो, चाहे वो समाज कल्याण विभाग ऑफिस हो या कहीं भी ऑफिस हो, कोई अपडेट है मेरे लिए जितना हो सकता है मैं उसको निकलवाने की कोशिश करता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि चलिए सब कुछ सही होगा और भगवान ने चाहा यार तो सब कुछ मिलेगी स्कॉलरशिप वगैरह। और आज धनतेरस है तो मैं तो यही कामना करता हूँ लक्ष्मी जी आपके यहाँ हमेशा रहें और कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, और हाँ प्लीज लाइक, और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।